हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एसएससी कांस्टेबल जीडी 2018। एसएससी कांस्टेबल जीडी का परिणाम आ गया, फाइनल रिजल्ट आ गया, एक कैंडिडेट भर्ती हो जाता है, बहुत इसको कहते हैं कि पुनर्जन्म हो जाता है कि वर्दी मिल गई। अब कितने समय से मेहनत कर रहे थे, कितने समय से उस पर वर्क किया जा रहा था, साढ़े सत्रह की उम्र से दौड़ शुरू की थी, अभी कितनी उम्र हो गई है, पच्चीस, छब्बीस, अट्ठाईस वाले कैंडिडेट्स भी हैं उसमें। अब इसी दौरान क्या होता है कि जब आपका मेडिकल हो जाता है, उसके बाद डीएमई में एक कैंडिडेट फिट हो गया, डीएमई में फिट हो गया, उसके बाद चोट लग जाती है। अब चोट लग गई और वो चोट जो है उसके साथ ही वो कैंडिडेट ज्वाइनिंग सेंटर में ज्वाइन कर लेते हैं और वहाँ पे दोबारा मेडिकल होता है। वहाँ दोबारा मेडिकल होता है, उसमें अब देखिए छोटी चोट जो है, एक छोटा सा नॉर्मल पॉइंट है या किसी सेंटर पे एक कैंडिडेट को टाइम दे दिया गया कि आप जाइए इसका ट्रीटमेंट करवा कर आ जाइए। और एक सेंटर पर यह भी हुआ है कि कैंडिडेट ज्वाइन कर लेते हैं, उनका वहाँ से दोबारा मेडिकल हुआ, उनको अनफिट कर दिया गया। अब उससे कैसे बचा जा सकता था? ज्वाइनिंग मेडिकल जो है उससे क्या बचा जा सकता है? देखिए ज्वाइनिंग मेडिकल जो है वो बिल्कुल हक बनता है, क्योंकि सूटेबिलिटी जो है आपकी वो फोर्स के डॉक्टर्स ने तय करनी है, सूटेबिलिटी सिविल डॉक्टर्स ने तय नहीं करनी है। ये बहुत सारे ऑनरेबल हाई कोर्ट के फैसले आ गए, उसमें ये तय हो गया कि आपको सिविल डॉक्टर फिट घोषित कर देते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप दावा कर सकते हैं। ये देखिए, ये बीएसएफ जोधपुर के सेंटर पे रिपोर्ट किया था, एक अप्रैल को रिपोर्ट किया। एक अप्रैल को रिपोर्ट करने के बाद में इनका आठ या नौ अप्रैल को इनका मेडिकल होता है, ज्वाइनिंग मेडिकल, उसमें इनको अनफिट घोषित कर दिया जाता है क्योंकि फ्रैक्चर हो गया था हाथ में, वो ठीक हो गया है। लेकिन एक्चुअली क्या होता है, कोई भी फ्रैक्चर होता है तो जो पावर जो है उस मसल्स का वो रीगेन करने में बहुत थोड़ा समय लग जाता है। अब इनका दोबारा से मेडिकल हुआ सत्रह मई 2021 को, रिव्यू मेडिकल हुआ, तीन डॉक्टर्स के बोर्ड ने मेडिकल किया, उसमें भी इनको अनफिट घोषित कर दिया गया। इनको अनफिट घोषित करके इनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। ये लेटर इनको इकतीस मई 2021 को इनको लेटर मिल गया। Operated case of fracture, fracture का ऑपरेशन हुआ था, सर्जरी हुई थी। यदि वही फ्रैक्चर इनका डीएमई से पहले हुआ हुआ होता तो क्या उस, उसमें भी इनको अनफिट कर दिया जाता? देखिए पॉइंट जो उठेंगे अब इस केस में, क्योंकि अब ये जाहिर सी बात है ये घर पे नहीं बैठेंगे, ये इनके पास में अभी दो ही विकल्प हैं। ये कैंडिडेट जो है या तो घर पे बैठ जाएं और ये कहेंगे मेरी किस्मत खराब थी, और या दूसरी, दूसरा पॉइंट है कि ये जो प्रक्रिया फॉलो की है बीएसएफ ने, इसके लिए ये फाइट करें। फाइट करने का आधार क्या बनता है, देखिए वो आपको दिखाते हैं। या उससे पहले ये चोट इनका देख लीजिए, ये चोट की वजह से इनका जो मसल पावर है वो थोड़ा समय लग जाता है इसमें कि अभी मसल्स जो हैं वो वीक हैं इनकी, इस आधार पर इनको अनफिट किया गया है।
ये दूसरे कैंडिडेट हैं, इनको भी अनफिट किया गया है। ये देखिए, ये सीआरपीएफ का एक ग्रुप सेंटर का लेटर है, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। अब इसमें थोड़ा सा ये क्लियर नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पे आपको समझा देता हूँ कि 22 दो 2021 के तहत उक्त पद पर योगदान देने हेतु आपको दिनांक 22 मार्च 2021 तक ग्रुप के अंदर लखनऊ में रिपोर्ट करने के निर्देश दिया गया था। तदनुसार आप दिनांक 20 मार्च 2021 को इस ग्रुप के अंदर में रिपोर्ट किए। अंतिम चयन प्रक्रिया के तहत शारीरिक चिकित्सा जांच के दौरान एनीमिया, लो ब्लड हीमोग्लोबिन, यानी एनीमिया जैसा पॉइंट जो है उसमें क्या हुआ है कि मेडिकल हुआ, ठीक है, एनीमिया है, एनीमिया है, बीमारी से ग्रस्त पाए जाने के कारण आपको चिकित्सा अधिकारी द्वारा अस्थायी रूप से सिपाही जीडी के पद पर अयोग्य घोषित करते हुए 12 सप्ताह का समय दिया गया है, यानी कि तीन महीने का इनको समय दिया गया है। और जो कैंडिडेट जिनको फ्रैक्चर है, क्योंकि ये तो तयशुदा बात है कि फ्रैक्चर होगा तो मसल्स जो है वो वीक हो जाएंगी, हड्डियां भी वीक हो जाएंगी, मिलिट्री ट्रेनिंग जो है वो नहीं कर सकते। जिस तरीके से रूल लागू होता है, प्रेग्नेंट लेडी जो होती हैं उनकी ट्रेनिंग नहीं हो सकती, तो उनकी ट्रेनिंग जब आस्थगित की जाती है, डेफर की जाती है, उनकी ट्रेनिंग जो है पोस्टपोन की जाती है, तो ये जिस साथी को फ्रैक्चर हो गया इनकी ट्रेनिंग पोस्टपोन क्यों नहीं की गई, इनके साथ में वो नियम लागू क्यों नहीं किया गया, इनको क्यों डायरेक्ट दो महीने के अंदर अंदर मेडिकल करके इनको घर का रास्ता दिखा दिया गया, क्यों इन्होंने क्या मेहनत नहीं की, फ्रैक्चर हो गया। जब फ्रैक्चर हुआ है तो फ्रैक्चर क्या ऐसा है कि फ्रैक्चर हो गया तो वो कभी फिट ही नहीं हो सकते? फ्रैक्चर हो गया तो इनको भी समय दिया जाना चाहिए। अब यहाँ पर देखिए कैंडिडेट जो है ये भी, इनको भी नॉलेज नहीं था, इस वजह से ये यहाँ अनफिट हो गए। यदि इनको पता होता तो ये ज्वाइन नहीं करते और ये अपना जो सिविल डॉक्टर से इनका इनका ट्रीटमेंट चल रहा था उससे ये मेडिकल पेपर्स तैयार करवा के ये ट्रेनिंग एक्सटेंशन के लिए एक दरख्वास्त इनको देनी थी। ट्रेनिंग एक्सटेंशन के लिए इनको लेटर लिखना था कि मुझे ट्रेनिंग एक्सटेंशन में अभी ट्रेनिंग नहीं कर सकता क्योंकि मेरा फ्रैक्चर है। उसके बाद ठीक है मेडिकल इनका होता, लेकिन ये मसल पावर जो है ये रीगेन हो जाएगी, उसके बाद ये फिट हो सकते हैं। क्योंकि जो चोट है इनका, चोट कट लगेगा, यदि फ्रैक्चर हुआ है तो उसको फ्रैक्चर हड्डी को जोड़ने के लिए फ्रैक्चर के लिए कट लगा है बॉडी पे, तो उसमें किसी प्रकार का कोई रॉड या ऐसा कोई फॉरेन बॉडी तो नहीं है उसमें। ये अब ठीक है, इन्होंने यहाँ पे एक गलती इनके तरफ से हुई कि इन्होंने एक्सटेंशन के लिए नहीं लिखा। यदि ये एक्सटेंशन लिख देते तो इनको एक्सटेंशन मिलता और एक्सटेंशन जिस अवधि का मिलता इनको, उसमें यदि ये ठीक हो जाते हैं तो ये ज्वाइन कर लेते हैं वहाँ पे। क्योंकि जब फादर या मदर के जो इलनेस है उसके आधार पर एक्सटेंशन मिल सकता है तो खुद की इलनेस के आधार पर एक्सटेंशन क्यों नहीं मिल सकता? ऐसा कोई नियम है क्या?
सी I S F जो है वो एक्सटेंशन देती है अपने ज्वाइनिंग लेटर में लिखा हुआ आता है उनका कि यदि आप ज्वाइन करने में असमर्थ हैं, कोई ऐसे रीजन्स हैं, जस्टिफिकेशन है, तो उनको आप बताइए और सेंटर पर जो ज्वाइनिंग का आपका पीरियड है उससे पहले आप वो लेटर भेजिए। वहाँ पे आपको व्यक्ति से उपस्थित होने की ज़रूरत भी नहीं है वहाँ पे। अब इनके सारी मेहनत बेकार हो गई, इनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। जबकि दूसरा जो कैंडिडेट है उसको हीमोग्लोबिन है, उसको 12 सप्ताह यानी कि तीन महीने का उसको समय दिया गया है। तो जब हीमोग्लोबिन में समय दिया गया है तो हार्ट टूटा हुआ है, उसको समय क्यों नहीं दिया जा रहा? ऐसे बहुत सारे पॉइंट होते हैं कि जब ये मैटर आपके जाते हैं, हमारा जुडिशरी सिस्टम जो है उसके सामने जाते हैं, आपको पता नहीं है, नहीं पता होने की वजह से क्या होगा कि आप चुपचाप घर पे बैठ जाएंगे कि ठीक है आउट कर दिया। अब आउट कर दिया तो आउट कर दिया तो दो ही रास्ते हैं, तो घर पे बैठ जाइए या इसके लिए फाइट कीजिए, रिप्रेजेंट कीजिए इसको। हमारे बहुत सारे साथी जो हैं वो रिजेक्शन स्लिप जो मिला था आपको एसएससी जीडी में, और छोटे-छोटे पॉइंट्स पर रिजेक्शन स्लिप मिला था कि फॉर्म वन जो है वो साथ में अटैच नहीं किया गया, जबकि फॉर्म वन, वन हमने नहीं देखा आज तक कि फॉर्म वन साथ में अटैच नहीं किया है, उसके आधार पर भी रिजेक्शन स्लिप दे दी गई हो। फॉर्म वन तो ऑलरेडी उनके पास में है, रिकॉर्ड है आपके पास में, तो फॉर्म वन क्यों आप मांग रहे हैं? उन कैंडिडेट्स को रिजेक्शन आ गया, वो घर पे बैठे रह गए। और जिनको रिजेक्शन बड़े-बड़े पॉइंट में आए थे कि स्पेशलिस्ट जो है उसका सिग्नेचर जो है या अपने आँख का जो पॉइंट है उसी से आपने वेट का भी पॉइंट करवा लिया, ऐसे जो पॉइंट थे उनको भी रिजेक्शन स्लिप दिया गया। उन्होंने उसके लिए फाइट किया और फाइट करके वो लोग रिट पिटिशंस भी उनकी अलाउ हो गई और उसमें से कुछ हमारे साथी जो हैं वो ज्वाइन भी कर गए। और पूरे देश में 400 प्लस कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो ऑनरेबल हाई कोर्ट्स के में रिट अलाउ होने के बाद में मेरिट में वो आ रहे हैं, उनके मार्क्स जो है कट ऑफ से ज़्यादा है और वो लोग ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं और उनकी ज्वाइनिंग 100% होगी, ये बता देता हूँ, क्योंकि मेरिट जो लास्ट सेलेक्ट कैंडिडेट है उससे मार्क्स ज़्यादा है उनको। तो दोस्तों आप लोग मेहनत करते हैं, बड़ा अफसोस देखिए हमें भी होता है कि एक कैंडिडेट जो है वो पाँच साल छः साल मेहनत किया और फ्रैक्चर हो गया था, फ्रैक्चर की वजह से इनका इनको एक्चुअली समय देना चाहिए यहाँ पे, क्योंकि हमने देखा लीवर में प्रॉब्लम हो गई थी, उसमें एक कैंडिडेट को छः महीने का समय मिला था, हमें खुद पर्सनली हमें पता है, और उसमें उसको किसी प्रकार का हाई कोर्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी उसको। उसने सिंपल अपना मेडिकल पेपर जो थे, उनके ब्रदर जो हैं वो मेडिकल पेपर्स लेकर वहाँ सेंटर में उपस्थित हुए थे और उसके आधार पर उनको एक्सटेंशन दे दिया गया था। और वहाँ जाने के बाद भी उनका, उनको कुछ रेस्ट का पीरियड दिया गया, उसके बाद उनका री मेडिकल हुआ था और वो फिट हो गए। फिट होके वो आज वर्दी पहने हुए हैं।
तो अपना हक नहीं छोड़ना है दोस्तों। जानकारी के अभाव में आप अनफिट नहीं होना है, जानकारी के अभाव में आपकी वर्दी जो है वो नहीं चली जाए, इन सब के लिए हम प्रयास करते हैं और ऐसे वीडियोस हम आपके लिए बनाते हैं। एक्सटेंशन के लिए हमने एडवाइस किया कैंडिडेट्स को कि कैसे एक्सटेंशन लेना है, और एक्सटेंशन मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। ऑफिसर की भर्ती जो होती है उसमें एक्सटेंशन मिलता है, दो दो साल का एक्सटेंशन लोग लेके और दूसरी तैयारियां करें और दूसरी नौकरी में भी सेलेक्ट हो गए। तो जब ऑफिसर की भर्ती में एक्सटेंशन मिलता है तो सिपाही की भर्ती में क्यों नहीं मिलता? क्योंकि सिपाही सिर्फ दसवीं पास है, उसको अपने अधिकारों का पता नहीं है, क्या इसलिए नहीं मिलता? क्या सिपाही की जो भर्ती जो कॉल लेटर आता है सी I S F extension के लिए अपने ज्वाइनिंग लेटर में लिखती है, तो B S F, I T B P, C R P F ये क्यों नहीं लिखती? क्या सबके नियम अलग अलग हैं? केंद्र सरकार के आप कर्मचारी बनने जा रहे हैं, केंद्र सरकार के नियम सभी के समान हैं। तो आपके साथ भी यदि ऐसा कोई पॉइंट है, आप आपको लगता है कि मेरे साथ ऐसा हो सकता है, कुछ हमारे साथी बीएसएफ रेडियो ऑपरेटर के साथी जो हैं वो कहते हैं कि हमें एक्सटेंशन कैसे मिल सकता है। एक्सटेंशन मिल सकता है, आपको एक्सटेंशन के लिए रिप्रेजेंटेशन आपको देना होगा, बिल्कुल मिल सकता है। रिप्रेजेंट आपको यदि एक्सटेंशन नहीं दिया जाएगा तो आपका रिप्रेजेंटेशन खारिज कर दिया जाएगा। खारिज किया जाएगा तो उसका आधार बताया जाएगा कि किस आधार पर खारिज किया गया है। एक कैंडिडेट अपने घर में अकेला है, उसकी मदर भी नहीं है, उसके फादर बीमार हैं उसके, वो कहता है कि मुझे फादर के ट्रीटमेंट के लिए मुझे एक्सटेंशन चाहिए। जब फादर के ट्रीटमेंट के लिए एक्सटेंशन मिल सकता है तो खुद के ट्रीटमेंट के लिए एक्सटेंशन क्यों नहीं मिल सकता? बात ये उठती है यहाँ पे। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं कि ये जब पॉइंट्स आप रेज करते हैं तो इनका क्या रिप्लाई इनका आता है। तो ये कैंडिडेट जिनको आउट कर दिया, इनके साथ देखिए अब हमारी सहानुभूति है। ये टोटल उनतीस कैंडिडेट्स का मेडिकल हुआ था जोधपुर में, जिसमें से 22 कैंडिडेट्स को फिट कर लिया गया और 7 कैंडिडेट, जैसा कि हम श्योर नहीं है, लेकिन सात कैंडिडेट का ऐसा जानकारी मिला है कि उनको घर का रास्ता दिखा दिया गया है। अब वो सात कैंडिडेट जो हैं वो घर पे बैठ जाते हैं या फाइट करते हैं, ये उनके ऊपर है। ये अनफिट देखिए, ये अनफिट एक्चुअली पंद्रह चार को जो पंद्रह चार को ये एम्स, जोधपुर एम्स जो है उसमें इनको दिखाया है, AIIMS S N medical college, sorry medical college में तो इनको रेफर किया गया है। मेडिकल कॉलेज के ऑफिसर जो हैं उनका ओपिनियन लिया गया है। मेडिकल कॉलेज के जो ऑफिसर हैं उनका ओपिनियन लिया गया है, तो मेडिकल कॉलेज के ऑफिसर्स का एक ओपिनियन ये भी लिया जाए कि ये पावर रीगेन होने में कितना टाइम लग सकता है, क्या ये पावर कभी रीगेन नहीं हो सकती? और ठीक है, बीएसएफ ने नहीं लिया, ये कैंडिडेट खुद से जाएं, ये बिहार के कैंडिडेट हैं सभी, ये जाते हैं पटना मेडिकल कॉलेज में, ये अपना ट्रीटमेंट करवाते हैं और वहाँ ओपिनियन लेते हैं कि ये कितना समय में ठीक हो जाएगा, ये क्या तीन महीने में ठीक हो जाएगा ये?
तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं और ये जब पॉइंट रेज होते हैं तब देखिए आपको पता चलता है कि हमारा जुडिशरी सिस्टम, हमारा जो सो कहते हैं कि प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस, कि इनको बिना टाइम दिए हुए अनफिट कैसे कर सकते हैं आप। इनको समय दीजिए, आप इनको घर भेज दीजिए, इनको ट्रीटमेंट का समय दीजिए। ट्रेनिंग आप इस बैच में नहीं हो सकती है, आप अगले बैच में करवा लीजिए ट्रेनिंग। ऐसा नहीं अभी सारे ज्वाइन कर लिए, अभी तो वो कैंडिडेट्स भी आने हैं जो विदहेल्ड वाले साथी हैं, वो भी आने हैं, वो वो जब आएंगे उनका ट्रेनिंग कैसे होगा। तो ये सब पॉइंट्स जो है वो सब आपको जानकारी होनी चाहिए और हमारे वीडियो जो हैं उनका भी मकसद यही है कि हम जागरूक कर सकें। अब कुछ हमारे साथी ऐसे हैं कि जो वीडियो के खिलाफ खड़े हो जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें। देखिए हमारे वीडियो से यदि एक साथी को भी फ़ायदा हो जाएगा और उसको वर्दी अपनी मिल जाएगी तो हम समझ लेंगे कि जो हमने वीडियो बनाया, प्रयास किया, वो हमारा सार्थक हो गया। जय हिंद।